फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय। पंचांग बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को चुटके में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 19 जनवरी 2023, माघ कृष्ण द्वादशी पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 9, लकी कलर रहेगा ऑरेंज, लकी डायरेक्शन रहेगी ईस्ट, राहु काल रहेगा दोपहर को 1:30 बजे से शाम को 3 बजे तक का, गंडमूल दिन रात रहेंगे। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को एक बजकर तिरपन मिनट से लेकर शाम को चार बजकर तीन मिनट तक। और विशेष क्या है, गुरु प्रदोष है, माघ महीने का गुरु प्रदोष है। और हमारा जो विशेष उपाय है, स्पेशल उपाय, वो भी गुरु प्रदोष से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको देवादि देव महादेव वाद विवाद से आपको कैसे मुक्ति दिलवाएंगे, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। आपके कुछ कामों में रुकावट आएगी, जॉब में बदलाव करने के से बचें, कार्यक्षेत्र में वाद विवाद के कारण तनाव रहेगा, किसी काम में जल्दबाजी से बचें, दाम्पत्य जीवन भी सुख में रहेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्याओं को रेवड़ी भेंट करें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार में धन लाभ के योग हैं, नौकरी पेशा लोगों की पदोन्नति के योग हैं, कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा, कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, आय में बढ़ोतरी की संभावना है। उपाय ये करें कि गाय को उड़द खिलाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। ऑफिस में नई जिम्मेदारी मिलेगी, आपके रुके हुए कामकाज पूरे होंगे, कारोबार में कुछ नए लोग जुड़ेंगे, लव मेट लव पार्टनर की मदद से धन लाभ के योग हैं, सामाजिक कार्यक्रमों में शामिल होंगे। उपाय ये करें कि गाय को गुड़ तिल का लड्डू खिलाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। फंसा हुआ पैसा वापस मिलेगा, कारोबार में नए सौदे हो सकते हैं, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, दुर्घटना या चोट लगने के योग हैं, समाज में मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि तिल के लड्डू बनाकर जल में प्रवाहित करें। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबार में नुकसान के योग हैं, जल्दबाजी में कोई फैसले लेने से बचें, अधूरे काम निपटाने में परेशानी आएगी, परिवार में क्लेश का वातावरण रहेगा, माता की सेहत को लेकर परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि दीपक जलाकर दीपक की 7 बार परिक्रमा करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। कारोबार में कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ेंगे, पैसों की स्थिति में सुधार आएगा, किसी बड़ी कंपनी से जॉब का बुलावा आएगा, राजनीति क्षेत्र से जुड़े लोगों को सफलता मिलेगी, रुका हुआ काम बनेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्याओं को वस्त्र भेंट करें।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। रुके हुए काम पूरे होंगे, ऑफिस में सहकर्मी विरोध करेंगे, कारोबार में कुछ नया करने की योजना बनाएंगे, कुंवारों को विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे, धन के लेन देन में फायदा का सौदा होगा। उपाय ये करें कि गाय को हरा चारा खिलाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय ठीक है, चली आ रही परेशानियां सुलझेंगी, नया काम करने का मन बनेगा, कारोबारी फैसले सोच समझ करके लें, सेहत के मामले में सावधान रहें। उपाय ये करें कि तिल के लड्डू जल में प्रवाहित करें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। नौकरी पेशा के काम में रुकावट आएंगी, कामकाज के सिलसिले में बाहर जाएंगे, सेहत के प्रति सावधान रहें, दूसरों पर आंखें बंद करके भरोसा ना करें, अच्छे लोगों से जुड़ने का मौका मिलेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्याओं को तिल की मिठाई भेंट करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। पुरानी परेशानियां खत्म होने के योग हैं, रुके हुए कामों को पूरा करने की कोशिश करेंगे, किसी पर आंखें बंद करके भरोसा ना करें, पार्टनर से अनबन के योग हैं, अपनी भाषा पर नियंत्रण रखें। उपाय ये करें कि मंदिर की साफ सफाई करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कारोबार में अनुभवी लोगों की सलाह मिलेगी, अचानक धन लाभ के योग हैं, महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात से लाभ होगा, करियर के मामलों में तरक्की होगी, दोस्तों के साथ में कहीं घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि गाय को उड़द की कचौड़ी खिलाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी मिलेगी, सेहत के मामले में सावधान रहें, आय के नए स्रोत मिलने के योग हैं, रोजगार प्राप्ति के प्रयास सफल रहेंगे, संतान से कोई शुभ समाचार मिलेगा। उपाय ये करें कि काली गाय को गुड़ खिलाएं। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो वाद विवाद से आपको मुक्ति दिलवाएगा। देखिए खास दिन है, देवाधिदेव महादेव का खास दिन है, गुरु प्रदोष, माघ महीने का प्रदोष। तो ऐसे में शिवलिंग का पूजन करें और शिवलिंग पर पपीता चढ़ाएं और चढ़े हुए पपीते के दो टुकड़े करके दो गरीब बच्चों में बांट दें और पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम ग्रह पतये नमः। आश्वस्त करता हूं आपको वाद विवाद से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।